जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्च माह 2022 के तीसरे सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। 15 मार्च से 21 मार्च तक का समय तुला राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, इस सप्ताह में ग्रहों की स्थिति में क्या बदलाव होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा और किस तरह के खास योग बनने वाले हैं, किस तरह के योगों की युति होने वाली है, ग्रहों की युति होने वाली है और उससे कैसे योग बनेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो हम बात कर रहे हैं 15 मार्च से 21 मार्च तक के तुला राशि के बारे में। अगर ग्रहों की स्थिति देखें इस सप्ताह में तो सप्ताह की शुरुआत से ही सूर्य का राशि परिवर्तन हो चुका है। सूर्य गुरु की राशि मीन राशि में आ चुके हैं। कुंभ राशि में बुध और गुरु बैठे हुए हैं। इसके अलावा 18 मार्च को जो बुध हैं वो कुंभ राशि में अस्त हो जाएंगे और इस सप्ताह में होली जैसा पर्व भी आने वाला है। 17 मार्च को होली का पर्व होगा जो बड़े ही शुभ योगों में होगा। होली का दहन का दिन है ये और 18 मार्च को रंगों की होली, प्रेम की होली का दिन है। तो कुछ इस तरह से स्थितियां ये बन रही हैं। और सप्ताह की शुरुआत से ही अगर हम बात करें कि सप्ताह की शुरुआत आपके लिए कैसी रहेगी, तो बृहस्पति की जो दृष्टि है आपकी चंद्र राशि पर रहेगी, जिसकी वजह से इस सप्ताह की शुरुआत से ही आपके अंदर आत्मविश्वास होगा और ऊर्जा के स्तर में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी होगी। एनर्जी से भरपूर होंगे, जिससे हर काम को करने की तरफ सबसे ज्यादा प्रेरित रहेंगे, हर काम को जल्द से जल्द करना चाहेंगे। तो बहुत अच्छी शुरुआत तुला राशि के लोगों के लिए इस दौरान होने वाली है। तो जब शुरुआत अच्छी होगी तो आप अपनी ऊर्जा को बर्बाद ना करते हुए उसे बस सही दिशा में लगाएं और उन सभी कार्यों को करें जो आप लंबे समय से टाल रहे थे। उन कामों को करने के लिए ये समय सबसे उत्तम है जो आप काफी लंबे समय से टालते आ रहे थे। तुला राशि के जो जातक अभी तक बेरोजगार हैं, नौकरी की तलाश कर रहे हैं या आप कोई नई स्टार्टअप करना चाहते हैं, बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये जो सप्ताह है ये अच्छा रहने वाला है। नौकरी के लिए अप्लाई किया है तो इच्छा अनुसार नौकरी मिलने की संभावनाएं बन रही हैं, जिससे आपकी जो आर्थिक स्थिति है उसमें इजाफा दिखेगा। आर्थिक स्थिति की तरफ से आपका मन बड़ा प्रसन्न रहेगा।
और अगर आपने कोई ऋण लिया हुआ है, कोई लोन लिया हुआ है, तो इस दौरान आप अपना ऋण चुकाने में भी कामयाबी हासिल करेंगे। नौकरी की तलाश आप बस जारी रखें, इस सप्ताह में आपको ये खुशी जरूर मिलने वाली है। बहुत उचित समय है, ग्रहों की स्थितियां भी बेहद अच्छी बनी हुई हैं। घर परिवार का माहौल हंसी मजाक भरा होगा, जिससे पॉजिटिविटी रहेगी। हल्का फुल्का खुशनुमा ये आपके घर का माहौल रहेगा, जो आपको भी अंदर तक खुश रखेगा। मन में शांति आपके में रहेगी और अचानक से किसी दूर के रिश्तेदार से कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है जो पूरे परिवार को खुश कर देगी। पेशेवर दृष्टि से देखें तो ये सप्ताह आपके लिए काफी अच्छा और सही मार्ग पर जाता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि इस राशि के जो व्यवसायी हैं, अगर उनकी बात करें तो उन लोगों को अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं जिससे संतुष्टि मिलेगी। और नौकरी पेशा लोगों को अगर आपने कहीं आ, किसी मल्टीनेशनल कंपनी में ट्राई किया था, आप काफ़ी समय से ट्राई कर रहे थे, तो आपको वहां काम करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। इस दौरान आपके जो आर्थिक स्थिति है उसमें बढ़ोतरी होगी। आर्थिक स्थिति आपकी बड़ी स्ट्रांग रहने के योग बने हुए हैं। लेकिन स्टूडेंट्स को थोड़ा सा ध्यान रखना है, कुछ विपरीत गतिविधियों की वजह से छात्रों का मन विचलित हो सकता है और जिस तरह के रिजल्ट आप पाना चाहते हैं उसके लिए आपको अपने मन को शांत करना है, मन को फोकस करना है। उसके लिए मेडिटेशन आप कर सकते हैं। उसके लिए मेडिटेशन करें, कुछ ऐसी चीजें करें जो आपको स्ट्रांग बनाती हैं, जो आपके मन को शांत रखती हैं। यानी तुला राशि के लोगों के लिए ये सप्ताह बहुत ही बेहतरीन तरीके से खुद को संभालने के लिए है। ये समय आपके और आपके परिवार के लिए भाग्यशाली रहने के लिए है। तो अधिक से अधिक इस अवधि का लाभ उठाएं और अपनी जो जीवन में प्राथमिकताएं हैं उन पर ज्यादा ध्यान दें। निजी जीवन में भी आप परिपक्व तरीके से खुद को संभालेंगे, अपने परिवार को संभालेंगे और परिवार के सदस्य इस चीज की तारीफ भी करेंगे। और प्रोफेशनल लाइफ वो भी आपकी बड़ी बेहतर रहेगी और उसे आप और ज्यादा समय दे सकते हैं ताकि चीजें और अधिक बेहतर बन सकें। तो ये जो समय है खुद को प्रूव करने का है, अपने वरिष्ठों के सामने, अपने उच्च अधिकारियों के सामने सर्वोत्तम तरीके से खुद को प्रूव करने का और उनको अपनी तरफ प्रभावित करने का। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में सुधार होगा, सुधार आता हुआ दिखाई दे रहा है तुला राशि के जातकों को। और जो दाम्पत्य जीवन है, वहाँ भी स्थितियाँ अच्छी रहने वाली हैं। बच्चों से जुड़े हुए मामले आपके अंदर अगर किसी तरह की बेचैनी कर रहे थे, एडमिशन को लेकर परेशान थे, तो ये बेचैनी भी दूर होगी। आप पसंदीदा संस्थान में उनका एडमिशन भी करा सकते हैं। प्रेम विवाह होने का भी योग बना हुआ है। इस राशि के कुछ लोगों के लिए बहुत ही अच्छे योग हैं विवाह के। ये समय आपके परिजन आपकी सहमति पर मोहर लगा सकते हैं, तो उनके लिए भी ये जो समय होगा ये काफ़ी अच्छा रहेगा। अब इस राशि के लोगों को करियर कारोबार के सिलसिले में कई यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, जो यात्राएं सुखद रहेंगी, उन्नति देने वाली होंगी और बड़े लाभ का कारण भी बन सकती हैं। भूमि भवन के क्रय विक्रय से आप जुड़े हुए हैं तो उन लोगों को भी बड़ा लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है अगर आप ऐसे कामों से जुड़े हुए हैं। घर से जुड़े किसी बड़े फैसले को इस दौरान लिया जा सकता है जिसमें आपके माता-पिता का पूरा सपोर्ट आपके साथ रहेगा और धर्म कर्म के कामों में भी समय बीतेगा। 18 मार्च को बुध भी अस्त हो जाएंगे, उनका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। और 17-18 मार्च का जो दिन है ये होली का पर्व है, रंगों की होली का पर्व है, तो ये दोनों ही दिन आपके लिए उत्तम रहेंगे। इस दौरान आपके अपनों से मिलना होगा, अपने रिश्तेदारों, अपने परिवार के साथ काफ़ी अच्छा समय ये बीतेगा। तो कुल मिलाकर ये जो सप्ताह है ये बेहद अच्छा है हर तरीके से, करियर के लिए, कारोबार के लिए, पारिवारिक जीवन के लिए और प्रेम जीवन के लिए भी। बस विद्यार्थियों को थोड़ा सा ध्यान देना है, अपनी शिक्षा की तरफ ज़्यादा सक्रिय रहना है, ज़्यादा फोकस रहना है, तो उनको इसके लिए थोड़ा मेडिटेशन आप कर सकते हैं, योग कर सकते हैं। उपाय की अगर बात करें तो दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। और किचन में जब रोटी बने तो पहली रोटी आप किसी गाय को अगर दे दें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।